यह एक शिव जी का एरणाक लम में बहुत ही ओल्ड मंदिर है आज इस मंदिर में हमलों को आने का मौका मिला तो यह एरणाक लम शिवा टांप मुझे मालूम ने था कि यहां पर ट्रेडिशन इतना अच्छिस फॉलू की जाता है यह देखी यह शिव जी का में इंट्रेंस है आप यह दिया जल रहा है अभी द्वार बंद हो रहा है देखी जाता है आपको पूजा के लिए कुछ भी देना है वाके हां से आप ले सकते हैं तो यह ओल्ड स्टाइल में आपका केरला का मंदिर है आप बहुत ही अलग टैप की आपको फीलिंग आएगी और यह देखिए एक दम ट्रडिशनल स्टाइल में है इनफेक्ट अगर आप महाँ सामने मंदिर देखें आज जो मंदिर के सामने में अगर आप जो है बेल देखते तो आपको लगेगा कि किसी चर्श का बेल है तो मुझे कहिने के यह भी लगता है कि जो मंदिर है इस इन मंदिरों से ही चर्श का बेल भी कहने के इस्पाइड है और यह बहुत ही प्राचीन मंदिर है इसके बारे में एक्जेक्टली मुझे तो मालूम नहीं कि कितना प्राचीन है फिर वे मैं रिस्टर्च करके आप लों को बताना चाहूंगा आप यह देखिए में इंट कोचिय का नेवी का उसके वजे से भी यहां पर आपको यह हेलकॉप्टर वरा का वाज में सुनाई इंटेतर है शायद अगर आप करसी देखिए शायद आपको दिप्राव हेलकॉप्टर तो यह जोहल भगवान का धाजम क्या बोलते हैं वह हो गया है ओल्ड ट्रडिशनल स्टाइल में और यह भगवान का इंटरंस है यहां पर है कि बहुत सुन्दर मंदेर बहुत ही पुराना है यह देखिए यह पर बंदों पर यह जो को अन्नु वैगार कुछ आप रख रहता है जिससे पूजा वैर की जाती है तो लोग आज बहुत लखी थे लखी इसके लिए थे क्योंकि अभी भगवान को जो है हम लोग के सामने म मंदिर का परिक्रमा किया और जब यह परिक्रमा चल रहा था हम लोग यहां पे थे तो मैंने क्या देखा कि भगवान को यहां पर तीन चक्र लगा जाता है तीन बार परिक्रमा की जाते मंदिर की ढूल नगाड़ों के साथ में अब स्वेदम ट्रडिशनल स्टाइल का मंदिर है और आपको इसमें एंटरेंस देखेंगे तो चारों दिशा में चार एंटरेंस है और आपको कुछ अगर प्रसादारा लेना है वह यहां पर मिलता है यह एक मंदिर बाहर में है छोटा मंदिर आपको मैंने जो है एक आल र अधिन इनको देखें लगता है कि कोई फॉर्डर है लेकिन यह मल्याली है पक कमल्याली यह एक एंटरेंस से सामने का यह आप यहां से देख रहे हैं और यह जो आपको बुड के ऊपर में देख रहा है यहां पर दीपक जलाए जाता है तो आप अंदाज लगा सकते है कि क् दीपक यहां पर जलाए जाता होगा तो पूरे दिवाल पर एक अलग ही टाइप की फीलिंग आती होगी और चलिए यहां भी एक्जिट मंदिर से एक्जिट अभी हम लोग हो रहे है हमारी मेडम जी कहा है आजो हो गया तो वापस हम लोग जहां संदर गये थे वहां पर आ गया है और मंदिर के सामने में ही जो है हनमान जी का भी मंदिर है यह सामने आप देख रहे हैं शिरी अने जैया मंदिर में तो यहां से यह एंट्रेंस है आप यहां संदर आते हैं तो आपके राइट साइड में हनमान ज इसी के साथ एन्वा किलम की शुवा टेंपल से बाए अजर आपनों को अच्छा लगे तो प्रीज हमें सपोर्ट कीजिए आप सपोर्ट कैसे कर सकते मालूम है प्रीज सब्सक्राइब आर चैनल अलसो शेर अलसो कमेंट अलसो लाइक थैंक थैंक थैंक्स अलाट